Hello everyone, welcome back to Target for IQ. जैसा कि हम सब जानते हैं, अगर किसी व्यक्ति ने कोई अपराध किया और अपराध करने के बाद उसकी जो प्रोसीडिंग है वो court में चलेगी, court को ये सिद्ध मतलब court में ये सिद्ध करना पड़ेगा कि उस व्यक्ति ने अपराध किया है, और अगर ये सिद्ध हो जाए कि हाँ इस व्यक्ति ने अपराध किया है तो court उसको सज़ा सुनाएगी। ठीक, सज़ा के तौर पर अगर हम मान लें किसी व्यक्ति को डेथ पेनल्टी दी गई, मृत्यु दंड दिया गया, अब उस मृत्यु दंड के लिए वो जो जिस व्यक्ति को डेथ पेनल्टी दी गई वो अपनी क्षमा याचिका लगाएगा गवर्नर या प्रेसिडेंट के पास कि मुझे मर्सी पिटीशन लगाएगा कि मुझे माफ़ कर दिया जाए। अब उस मर्सी पिटीशन में जितना टाइम लग रहा है, सपोज करो कुछ ज़्यादा ही टाइम अगर लग गया उस मर्सी पिटीशन को डिसाइड करने में, गवर्नर हो चाहे प्रेसिडेंट साहब हो, अब उस मर्सी पिटीशन में जितना टाइम लगा, अगर court चाहे तो क्या उस व्यक्ति को जिसके जिसकी मर्सी पिटीशन गई हुई है, क्या उस व्यक्ति की जो दंड की सज़ा है उसको कम किया जा सकता है, उसका लघुकरण किया जा सकता है, कॉम्यूट किया जा सकता है या नहीं। इस केस में कुछ ऐसा ही मैटर supreme court के पास पहुंचा और supreme court ने डिसाइड किया कि हमारे पास ऐसा कोई भी प्रक्रिया नहीं है, कोई भी प्रोसीजर नहीं है कि अगर आप मर्सी पिटीशन गवर्नर या प्रेसिडेंट के सामने लगा रहे हैं, अगर प्रेसिडेंट और गवर्नर ने वो मर्सी पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया, खारिज कर दिया, उसके बाद कितने समय में उस व्यक्ति को दंड देना चाहिए, उसकी डेथ पेनल्टी को एग्जीक्यूट करना चाहिए। अब इसी केस को आइए समझते हैं कि supreme court ने क्या बोला, क्या इस केस के फैक्ट्स थे। केस का नाम है state of Maharashtra versus Pradeep Yashwant Kokhande. Background जान लेते हैं इस केस का कि इस केस में हुआ क्या था। एक्चुअली ये जो केस था, ये केस एक रेप से रिलेटेड था। लड़की के साथ रेप किया गया और बाद में उसको मार दिया गया, और ये दुर्घटना जो हुई थी ये हुई थी पुणे में। ठीक, तो जब मैटर court में चला तो दो एक्यूज थे इसमें, दो अपराधी थे, दोनों को सजा दे दी गई और सजा दी गई डेथ पेनल्टी, डेथ सेंटेंस सुनाया गया कि आपको हम सजा देते हैं डेथ पेनल्टी का। ठीक, अब ये जो डेथ पेनल्टी दी गई इसके खिलाफ मर्सी पिटीशन दायर करी गई कहां पर, महाराष्ट्र में जो आ, हमारे गवर्नर साहब थे 2015 में, यानी 2015 में इस डेथ पेनल्टी के खिलाफ जाकर, अगेंस्ट जाकर एक मर्सी पिटीशन महाराष्ट्र की जो गवर्नर हैं उनके सामने पेश की गई। ठीक, and it has been rejected by the governor, और वही सेम मर्सी पिटीशन जो पेश करी गई थी उसको गवर्नर साहब ने खारिज कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। एंड द सेम अगेन, जब गवर्नर साहब ने ये मर्सी पिटीशन एक बार खारिज कर दी, इसके बाद ये मर्सी पिटीशन दोबारा से गई राष्ट्रपति के साथ, रा, राष्ट्रपति के सामने कि ये मर्सी पिटीशन हमारी एक्सेप्ट कर ली जाए, हमें जो सज़ा दी गई है उसको कम कर दिया जाए। बट यहाँ पे क्या हुआ, जो राष्ट्रपति साहब के सामने जो ये मर्सी पिटीशन गई वो भी रिजेक्ट कर दी गई थी राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक, अब इस प्रक्रिया में हुआ क्या, मर्सी पिटीशन आपकी 2015 में गई, 2015, 16, 17, 18, 4 साल बीत गए, ठीक, मर्सी पिटीशन का कोई रिप्लाई ही नहीं आया कि स-, अ, गवर्नर या प्रेसिडेंट ने क्या करा कि ये मर्सी पिटीशन एक्सेप्ट करी या रिजेक्ट करी, इस बारे में कुछ पता नहीं चला। तो जो जिन व्यक्तियों को सजा दी गई थी, यानी जिन्होंने रेप किया था, उन्होंने दोबारा से high court पे दरवाजा खटखटाया और बोला कि इन, इस, अ, मर्सी पिटीशन को अभी डिसाइड नहीं किया गया, 4 साल हमारे बीत गए हैं, तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारी जो दंड है उसका लघुकरण कर दिया जाए, उसको कम कर दिया जाए। जैसा कि हम सब जानते हैं बीएनएस में सेक्शन है सेक्शन 5, जिसमें लिखा गया है कि अगर आपको कोई दंड दिया जाता है तो दंड का हम लघुकरण कर सकते हैं। वो कौन करेगा, कैसे होगा, वो सब सेक्शन 5 में है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, Bombay, Bombay high court in 2019 had commuted the death sentence of convict due to the significant delay in execution process. यहाँ पे बॉम्बे high court ने कम्यूट कर दी थी 2019 में उनकी सजा को, और उसका ग्राउंड था कि जो ये एग्जीक्यूशन प्रोसेस हो रहा है, यानी कि जो उनको सजा दी गई थी डेथ पेनल्टी, दंड की, आ, उनको दी थी, मृत्यु दंड दिया गया था, बट ये जो मृत्यु दंड दिया गया है इसको एग्जीक्यूट नहीं किया गया, इसको पालन नहीं किया गया, और पालन ना करने की वजह से बहुत लंबा समय बीत चुका था, और इसी वजह से बॉम्बे high court ने उनकी जो डेथ पेनल्टी थी उसको कम कर दिया था। ठीक है, यानी कि बोल सकते हैं आजीवन कारावास में बदल दिया था। The High Court found that there had been an unreasonable delay of 1507 days or over 4 years. यानी कि बॉम्बे high court ने यही ग्राउंड रखा है कि हमने इनकी सजा इसलिए कम करी क्योंकि एग्जीक्यूशन में बहुत ज्यादा डिले, अ, डिले हो गया था, 4 साल या उससे ज्यादा ये वक्त बीत चुका था। The High Court observed that the delay in processing the mercy petition could have been avoided if authorities had acted with urgency. यानी बॉम्बे high court ने एक चीज और बोली थी कि ये जो डिले आया है, इतना टाइम जो लगा है, इतना टाइम जो वेस्ट हुआ है, ये बच सकता था अगर जो वहां अथॉरिटी है जिसका काम है ये एग्जीक्यूशन कराना, अगर वो टाइमली हर एक प्रोसेस को अच्छे से निपटारा करती तो इतना समय वेस्ट नहीं होता, मर्सी पिटीशन का जो रिप्लाई आया वो इतना लेट नहीं आता। The High Court also said that the convicts had spent 8 years in solitary confinement in violation of their constitutional right under Article 21. यहाँ पे high court ने एक चीज और बोली है कि जो ये व्यक्ति हैं इन्होंने 8 साल सॉलिटरी कंफाइनमेंट में बिता चुके हैं, और अगर देखा जाए तो ये 8 साल इनके सॉलिटरी कंफाइनमेंट में बिताए हुए हैं ना, ये हमारे असंवैधानिक रूप से आर्टिकल 21 का उल्लंघन करते हैं। ठीक है, क्योंकि इनका फंडामेंटल राइट है, और जो law के law में दिया गया कि आप इनको ज्यादा से ज्यादा 3 महीने तक का सॉलिटरी कंफाइनमेंट दे सकते हैं, बट कहाँ 3 महीने और कहाँ 8 साल। तो ये जो इनके साथ, अ, एक तरीके से देखा जाए जो ये अन्याय हुआ है, अन्याय तो हुआ है कि इनका भी तो फंडामेंटल राइट है ना, एक्यूज्ड है, कन्विक्ट हो गए, सजा मिल गई, बट फंडामेंटल, अ, फंडामेंटल राइट तो कॉन्स्टिट्यूशन में इनका भी है। अब इस फंडामेंटल राइट का जो उल्लंघन हुआ है इसको देखते हुए high court ने इनकी सजा को कम कर दिया था। ठीक है, और आर्टिकल 21 के तहत एक हवाला दिया गया था कि हमने इनकी जो सजा करी है, जो फंडामेंटल राइट इनको आर्टिकल 21 से मिलता है उसका उल्लंघन हुआ, और इस वजह से इनके जो हमने, अ, डेथ पेनल्टी दी थी उसको हम कम कर रहे हैं, अब इनको हम आजीवन कारावास की सजा सुनाते हैं। ठीक, अब हुआ क्या है, सरकार जब high court ने डिसीजन तो सुना दिया तो सरकार ऑब्वियसली इस डिसीजन के अगेंस्ट जाएगी और ये गए सीधा, यानी कि जो स्टेट गवर्नमेंट थी वो सीधा फिर supreme court गए। supreme court के पास ही मामला पहुंचा, supreme court ने दोनों पार्टीज को सुना, ठीक है। उसके बाद supreme court ने क्या ऑब्जर्व करा ये जानते हैं। During the hearing the bench highlighted the issue of long delay in execution of death sentence, questioning whether it is now reasonable to convert the punishment back to the death. अब यहाँ पे supreme court ने एक बात बोली है कि इतना लंबे समय बीत गया था, डेथ पेनल्टी दी गई थी, वो डेथ पेनल्टी को एग्जीक्यूट नहीं किया गया, उसकी पालना नहीं करी गई, उनको फांसी पे नहीं लटकाया गया। और इतना लंबे समय जब बीत गया और जब high court ने डेथ पेनल्टी से आजीवन कारावास कर दिया है, तो क्या अब court दोबारा से आजीवन कारावास को डेथ पेनल्टी में कन्वर्ट करे, क्या ये आपको रीजनेबल लगता है, क्या ये आपको सही लगता है? यह high court ने खुद उनसे पूछा जो सामने पार्टीज आई थी। After so many years, the convict since 2015 had been left in uncertainty waiting for their execution. यहाँ पे court ने बोला है, supreme court ने, कि 2015 में केस चला था और 4 से 5 साल हो गए, वो हर एक दिन अपनी डेथ पेनल्टी का वेट कर रहे थे, अपनी सज़ा का वेट कर रहे थे और उनको ये भी नहीं पता था कि सज़ा मिलेगी तो कब मिलेगी और मिलेगी भी जो हमने मर्सी पिटीशन लगाई है वो एक्सेप्ट होगी या नहीं। यानी कि हर एक दिन जिनको हमने डेथ पेनल्टी दी थी वो हर एक दिन 4 से 5 साल इस चीज़ का इंतजार करते रह गए। और क्या ये रीजनेबल है? ठीक, ये supreme court ने उनसे काउंटर क्वेश्चंस करने लगे। The court noted that there was 8 months delay by the governor of Maharashtra in deciding the petition. Court ने बोला कि ये जो मर्सी पिटीशन लगाई गई थी अपराधी के द्वारा कि हमारी सजा को कम कर दिया जाए, इसको महाराष्ट्र के जो गवर्नर थे उनको डिसाइड करने में अपने आप आठ दिन आठ महीने लग गए। ठीक, कैजुअल अप्रोच एडॉप्टेड। यहाँ पे supreme court ने बोला है कि ये जो आपने 8 महीने लगाया मर्सी पिटीशन को डिसाइड करने में, ये एक कैजुअल आपका बिहेवियर था, आपने बहुत ही नॉर्मल उसमें कि चलो मर्सी पिटीशन आई है आराम से डिसाइड करेंगे, ऐसा नहीं है। आपका जो बिहेवियर था बहुत कैजुअल था जो कि नहीं होना चाहिए था। ठीक, There was administrative delay in both the governor and president's offices in processing the mercy petition. यहाँ पे supreme court ने वही बात बोली है कि गवर्नर प्लस प्रेसिडेंट दोनों ने मर्सी पिटीशन को डिसाइड करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा लिया, वास्तविकता में इतना टाइम नहीं लगाना चाहिए था। कहाँ 2015 और कहाँ फिर उनको 2019 में उनकी सज़ा कम कराई गई और कहाँ अब 2024 में अभी भी इस मुद्दे पे केस चल रहा है। तो ऑलमोस्ट 10 साल से ज़्यादा ये चीज़, ये केस चल रहा था। ठीक, Justice Oka questioned why the state didn't uh, did not apply for execution from the session uh, court after the rejection of the mercy petitions of the of writing letters to the session court. यहाँ पे क्या हुआ था, जब प्रेसिडेंट साहब ने फाइनली मर्सी पिटीशन को मना कर दिया, खारिज कर दिया कि नहीं हम एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, उसके बाद होना यह था कि जो प्रोसिक्यूटर डिपार्टमेंट है स्टेट की तरफ से जो प्रोसिक्यूटर डिपार्टमेंट था उनको सेशन court को अप्लाई करना था, एप्लीकेशन लगानी थी कि जो डेथ पेनल्टी दी गई है उसको एग्जीक्यूट किया जाए, उसकी आ, उसको पालना की उसकी पालना की जाए। बट यहाँ पे क्या हुआ, जो प्रोसिक्यूटर डिपार्टमेंट थे उन्होंने कोई एप्लीकेशन नहीं लगाई, बल्कि वो लेटर लिख रहे थे सुप्रीम सेशन court को। ठीक, तो यहाँ पे supreme court ने यही बोला कि आपका काम था एग्जीक्यूशन कराना, क्योंकि हम सब जानते हैं ऑर्डर 21 जब भी कोई कोई भी डिक्री पास होती है, कोई भी judgement पास होता है, उसको एग्जीक्यूट कराने के लिए हमें दोबारा से अप्लाई करना पड़ता है, वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट नहीं होता है। तो यहाँ पे supreme court ने यही बोला है, जब मर्सी पिटीशन आपकी खारिज हो गई थी प्रेसिडेंट के द्वारा, तो उस मर्सी पिटीशन को आपको दोबारा, मतलब उस डेथ पेनल्टी को आपको दोबारा से एग्जीक्यूट कराना था, ये काम था प्रोसिक्यूटर डिपार्टमेंट का। तो वो इस काम को कराने में देरी उन्होंने क्यों करी? ठीक, Why didn't the prosecutor apply to the session court for execution of warrant? यहाँ पे इन्होंने supreme court ने यही बोला कि जो प्रोसिक्यूटर थे उन्होंने वारंट के एग्जीक्यूशन के लिए सेशन court में अप्लाई क्यों नहीं करा जब प्रेसिडेंट साहब ने मर्सी पिटीशन को खारिज कर दिया। Why was he writing letters to court? वो court को लेटर क्यों लिख रहे थे? आपको लेटर नहीं लिखना था, आपको अप्लाई करना था, आपको एप्लीकेशन लिखनी थी। ठीक, what uh, what is this procedure adopted by the state of not making application? Somebody should have gone to court and made an application to the court. यहाँ पे court जो हमारी supreme court है वो नाराज हुई, उन्होंने बोला कि ये किस तरीके का एक कंडक्ट uh, चल रहा है, एक प्रोसीजर uh, फॉलो किया जा रहा है, ये हमें कुछ नहीं पता है। ठीक, एटलीस्ट कोई ना कोई department, prosecutor department session court जाता, वहां वो एप्लीकेशन अपनी लगाते कि ऐसे ऐसे इस डेथ पेनल्टी का एग्जीक्यूशन किया जाए, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। ठीक, we uh, we will have to lay down the procedure that after mercy petitions are rejected, public prosecutor must produce all the documents to the session court. अब है क्या, जब भी मर्सी पिटीशन रिजेक्ट हो जाती है गवर्नर के द्वारा या प्रेसिडेंट के द्वारा, उसके बाद हमारे पास कोई भी ऐसा फ्रेमवर्क नहीं है, कोई भी ऐसा प्रोसीजर नहीं है कि कितने टाइम में कौन सी अथॉरिटी वापस से सेशन court जाएगी और एग्जीक्यूशन के लिए अप्लाई करेगी। ये कोई भी प्रोसीजर लेट डाउन नहीं है कहीं पर भी। तो supreme court के सामने जब ये मैटर आया तो supreme court ने सच में ये पता, उनको भी पता चला कि ऐसा कोई प्रोसीजर लेट डाउन नहीं है, और इस प्रोसीजर की वजह से, ना होने की वजह से ये जो इतना लंबा समय गया है, जो कि 2015 में ही पूरा हो जाना चाहिए था, बट अभी 2024 तक भी ये केस पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ है। तो ये कमी आपके प्रोसीजर ना होने की वजह से है। तो supreme court ने इस केस को सुनते हुए इसमें अपना judgement अभी रिजर्व कर लिया है कि judgement आएगा क्या, वो बात की बात है। बट अभी supreme court ने बोला है कि अब हमें खुद ये डिसाइड करना पड़ेगा, यानी कि supreme court खुद ये प्रोसीजर, ये प्रक्रिया बनाएगी कि मर्सी पिटीशन के खत्म रिजेक्ट होने के बाद कितने टाइम के अंदर prosecutor department court of session में जाकर एग्जीक्यूशन के लिए अप्लाई करेंगे। ठीक, तो ये एक मैटर था जो मुझे लगा थोड़ा इंपॉर्टेंट है और नई चीज़ सामने आई है supreme court के द्वारा, और हमें भी नहीं पता था कि ये मर्सी पिटीशन के बाद कोई प्रक्रिया है भी या नहीं, कौन एग्जीक्यूट कराएगा, कितने टाइम में कराएगा। तो ये सब अब supreme court सुनिश्चित करेगा, वो अपना प्रोसीजर खुद ही एस्टेब्लिश करेगा कि मर्सी पिटीशन के बाद किन अथॉरिटी को कितने समय में अप्लाई करना है court ऑफ सेशन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।